जय माता दी दोस्तों, आप सभी के बीच में मैं पंकज दुबे, Amrita Jaunpuriya Vlog में आप सभी का स्वागत करता हूं। और मैं आप सभी को दिखाना चाहता हूं कि हमारी गेहूं की फसल पक के तैयार है। बीच बीच में कहीं कहीं थोड़ा बहुत अभी हल्का इसमें कच्चापन है, बाकी ठीक है, कंप्लीट हो गया है। लेकिन अभी मान के चलिए दो तीन दिन का समय लगेगा, उसके बाद हमारी फसल तैयार है पूरी। और देखिए, अगर हाथ से काटना होगा तो हाथ से होगा, नहीं तो फिर कंबाइन या हार्वेस्टर मशीन से कटाई हो जाएगी। और समय के अनुसार काट लिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि मौसम का कोई भरोसा नहीं है। मौसम अगर बारिश का हो गया तब तो जान लीजिए दिक्कत है। जई देख रहे हैं कितनी ज़्यादा जई हो गई है, इतनी ज़्यादा कि अगर ये जब कंबाइन के साथ कटेगा ना तो गेहूं सारा का सारा मिक्स हो जाएगा, जितना भी है सब मिक्स हो जाएगा। इसमें उतना नहीं है जितना इसमें है। देखिए आप कैसे जैसे फूल की तरह फुलाया हुआ है, इतनी जई है खेत में। ये जई हमारे खेतों में बहुत नुकसान करती है, फसल को कमज़ोर करती है और फसल के साथ मिलके इसकी कीमत में भी काफ़ी गिरावट को पैदा करती है, जिसे जो ख़रीदार होते हैं वो लेने के लिए मना करते हैं और रेट भी बहुत कम देते हैं। इससे किसानों को बहुत नुकसान भी होता है। लेकिन अब क्या किया जाए, दवाई डाल के हर चीज़ नहीं उगाई जा सकती ना। <clears throat> तभी ये सुबह का समय हो गया है। इधर हमारी उड़दी बोई गई है, उड़द, ये भी हमारी धीरे धीरे बड़े हो रहे हैं। थोड़ा घास भी है इसमें, दिखाना चाहते हैं आपको। ये देखिए, उड़दी के साथ थोड़ा सा घास भी है इसी में, बीच में ऐसे ये पेड़ है, देखिए ये सब उड़दी के पेड़, बीच में घास भी है, देखिए ये भी है, ये भी है, ये देखिए, ये भी, इसी में घास भी है। इसी को कहते हैं खेती। तो आप सबको यही दिखाने का एक प्रयास था कि गेहूं हमारा कैसा है। और इसी के साथ हम आपसे अलविदा लेते हैं, अगले वीडियो में मिलेंगे। जय श्री राम, जय हनुमान, जय माता दी।